अस्राइकूम दोस्तों क्या है ठीक हो सब मैं हूँ आप सबका दोस्त अहमेद तरीन वेलकम टू माई चैनल तरीन टैग दोस्तों मैं यह वीडियो लेकर आया हूँ उन दोस्तों और भायों के लिए जो लोग वाटसप की नई पालीसी को लेकर बहुत परिशान है और इतना वावेला मचाया हूँ है कि पूरे मीडिया पर सोशल मीडिया पर सब यह कह रहे हैं कि वाटसप की नई पालीसी पता नहीं है काफी लोगों को तो ना इस चीज़ की इंफरमेशन है कि वो क्या है और ना ही कुछ पता है ऐसे ही अपवाएं फिला रहे हैं कि वाटसप डैटा फेस्बुक को दे रहा है और फेस्बुक पताने ही क्या कर रहा है तो भाइओ सबसे पहलि बात ही है कि ये तो 2018 से Facebook ने ले लिया था WhatsApp को आज तो नहीं लिया उसने दूसरा Facebook पे जब आप लोग Sign Up करते हैं तो वहाँ पर आप अपना Mobile Number देते हैं अपनी Location देते हैं अपना Mobile Device Laptop जो भी डिस्क्टॉप होता है वो आप Access देते हैं उसको अपने Contacts अपने Message अपनी Gallery अपनी गैलरी अपनी एमेल सब कुछ आप Access तो उसी वक्त दे देते हैं तो अब वो WhatsApp से ले Information या Instagram से ले क्योंकि Instagram और FB भी सेमी है FB एक ही Honor है तो मतलब आप Instagram पे भी Sign Up हैं तो Facebook पे भी और आपकी लीक के जए अच्छा जी Facebook पे Sign Up हैं तो सारी डीटेल दे रहे हैं तो WhatsApp पे आने के बाद क्या हो मैं कौन सी ऐसी तबदीली आ जाएगी जो आपकी जो उसमें नुक्सान होगा कोई कह रहा है वाई Signal यूज़ करो कोई कह रहा है Telegram यूज़ करो तो यूज़ तो सब करते हैं तो ये चीज़ आपने जहन से आप लोग निकाल दें कि WhatsApp से यूज़ करने से जो है आपकी चीज़ें लीक हो रही है फलाँ हो रहा है भाई लीक तो आप पहले से हो चुकी हो आपकी डिटेल और आपकी जो sensitive information होती है या कहलें कि आपकी galleries है जो भी है आप अपना access पहले ही दे चुके हो Facebook को तो इसमें घबराने की कोई जूरुत नहीं है आप लोग WhatsApp यूज़ करो सब कुछ सही है पहले के जैसा है कोई से information में कोई फरक नहीं पढ़ने वाला जो लीक पहले हो चुका है वो हो चुका है अब इसमें कुछ भी नहीं हो सकता आप किसी भी social app को यूज़ करेंगे उस पे आपकी information आटोमेटिकली लीक होगी तो इसलिए मेरे भाईयों बिलकुल attention नहीं लो और मटसम यूज़ करो अल्लाहाफिस